United heat transfer limited ये कंपनी 1995 से इस बिजनेस में है। दैट मीन्स आज की डेट में इस कंपनी को इस बिजनेस में अप्रोक्सीमेटली 30 इयर्स होने वाले हैं एंड ये कंपनी अपना IPO लेकर आ रही है एसएमई सेगमेंट में। वेल, जानते हैं इस कंपनी के बारे में एंड इसके आने वाले IPO के बारे में। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जानते हैं इस कंपनी के बारे में। United heat transfer limited ये कंपनी एक महाराष्ट्र बेस्ड कंपनी है एंड काफी सारे प्रोडक्ट्स बनाती है जिनका इंडस्ट्रियल यूज होता है। एंड यहां पर मैं आपको बता दूं दैट जो ये इस कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं उनको इस कंपनी ने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। पहली कैटेगरी हो गई हीट एक्सचेंजर्स, दूसरी कैटेगरी हो गई प्रेशर वेसल्स एंड तीसरी कैटेगरी हो गई process flow skid. I mean ये नाम सुनकर आपको अजीब सा लगा होगा। आई मीन अगर आप इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में काम नहीं करते तो फिर आपको इस कंपनी के प्रोडक्ट समझ में नहीं आएंगे। तो यहां पर मैं आपको बता दूं दैट इस कंपनी के प्रोडक्ट्स वो देखने में कुछ इस तरह से दिखते हैं। एंड ऐसे ही जो ये कंपनी है इस कंपनी के प्रोडक्ट्स का इंडस्ट्रियल यूज है। आई मीन जो दूसरी इंडस्ट्री की कंपनियां होती हैं वो इस कंपनी के प्रोडक्ट्स को एज एन इनपुट यूज करती हैं, एज एन कंपोनेंट यूज करती हैं। एंड इस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो यूज होते हैं पेट्रोल एंड डीजल इंजन्स में, मैरीटाइम वेसल्स में, माइनिंग ट्रक्स में, हैवी मशीनरीज में एंड इसके अलावा और भी काफी सारी जगह इस कंपनी के प्रोडक्ट्स यूज होते हैं। एंड सी जो ये कंपनी है ये कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को खुद ही बनाती है, उनको इंडिया में बेचती है एंड इंडिया के बाहर भी एक्सपोर्ट करती है। एंड अगर हम इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू देखें तो अप्रोक्सीमेटली 9% रेवेन्यू वो एक्सपोर्ट सेल के थ्रू आती है, उन प्रोडक्ट की सेल के थ्रू आती है जिनको ये कंपनी इंडिया से बाहर बेचती है। एंड ऐसे ही इस कंपनी की 91% के आसपास रेवेन्यू वो डोमेस्टिक सेल से आती है एंड उसमें से भी अप्रोक्सीमेटली 90% रेवेन्यू वो गुजरात एंड महाराष्ट्र स्टेट से आती है। बेसिकली ये जो दो स्टेट्स है ये हैवी इंडस्ट्रियलाइज्ड स्टेट्स हैं, इसी वजह से इस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं इन दो स्टेट्स में ज्यादातर केसेस में बिकते हैं। एंड अगर हम इस कंपनी के एक्सपोर्ट की बात करें तो ये कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करती है countries like France, Holland, Poland, Netherland and USA जैसी कंट्रीज में। आई मीन ये वो कंट्रियां हैं जो ज्यादातर केसेस में क्वालिटी प्रोडक्ट्स कंज्यूम करती हैं। एंड ऐसे ही अगर आप इस कंपनी की क्लाइंट लिस्ट देखोगे तो यहाँ पर आपको काफी बड़े-बड़े, काफी रिस्पेक्टेबल ब्रांड नेम नजर आ जाएंगे। एंड अगर हम इस कंपनी के क्लाइंट कंसंट्रेशन देखें तो अप्रोक्सीमेटली 68% रेवेन्यू वो इस कंपनी की टॉप 5 क्लाइंट से आती है। ये थोड़ा सा कंसर्निंग है बिकॉज एक किस्म से क्या है, आपकी 68% रेवेन्यू टॉप 5 क्लाइंट्स पर डिपेंडेंट है। अगर उन 5 में से एक क्लाइंट गया तो फिर आपकी रेवेन्यू हेवायर जा सकती है एंड प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है। एंड यही रीजन होता है दैट जो मार्केट होती है वो एसएमई कंपनीज को इतनी अच्छी वैल्यूएशन नहीं देती, स्पेसिफिकली अगर उनकी रेवेन्यू सेलेक्टेड क्लाइंट से ही आती है तो। एंड यही रीजन है दैट ये कंपनी अपना IPO 112.12 करोड़ रुपीस की वैल्यूएशन पर लेकर आ रही है।
सो, हमने कंपनी के बिजनेस के बारे में जान लिया। अब देखते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स, दैट जो ये इस कंपनी के फाइनेंशियल्स हैं वो इस कंपनी के बारे में क्या बताते हैं। शुरू करते हैं एसेट बेस से। मार्च 2022 में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस था 62 करोड़ रुपीस के आसपास। अगले साल थोड़ा सा जंप देखने को मिला है एंड वो 65 करोड़ रुपीस के आसपास पहुंच गया है। मार्च 2024 में भी ये 70 करोड़ रुपीस को क्रॉस कर गया है एंड इस साल टिल जुलाई 2024 ये 72 करोड़ रुपीस को क्रॉस करा है। आई मीन जो ये इस कंपनी का एसेट बेस है वो ग्रो तो हो रहा है, बट जो ये ग्रोथ रेट है वो एक्सेप्टेबल रेट से थोड़ा सा कम है। ऐसे ही अगर हम इस कंपनी की रेवेन्यू देखें तो मार्च 2022 में इस कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट करी थी 48 करोड़ रुपीस की। अगले साल जबरदस्त ग्रोथ आया है एंड ये 70 करोड़ रुपीस को क्रॉस कर गई है। और मार्च 2024 में डाउनफॉल देखने को मिला है, 64 करोड़ रुपीस के आसपास आ गई है। एंड इस साल जुलाई तक इस कंपनी ने मोर देन 21 करोड़ रुपीस की रेवेन्यू जनरेट कर ली है। ऐसे ही अगर हम इस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी देखते हैं तो वो कंटिन्यूसली बढ़ रही है। मार्च 2022 में इस कंपनी ने प्रॉफिट कमाया था 1.5 करोड़ रुपीस का। अगले साल ये 2 करोड़ रुपए को क्रॉस कर गया है। मार्च 2024 में रेवेन्यू कम हुई है बट प्रॉफिट 3 गुना बढ़ गया है एंड वो 6 करोड़ रुपए को क्रॉस कर गया है। एंड इस साल जुलाई तक इस कंपनी ने 2.4 सीआर रुपए का प्रॉफिट कमा लिया है। एंड ऐसे टाइम में इस कंपनी के बुक्स में मोर देन 32 करोड़ रुपीस की बोरोइंग है। ये थोड़ा सा कंसर्निंग है। एंड अगर आप इस कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखोगे तो वहां पर आपको साफ-साफ नजर आएगा दैट जो ये इस कंपनी का डेट है ये इस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को to the great extent hurt कर रहा है। एंड ये कंसर्निंग बात है। ऐसे ही अगर हम इस कंपनी का ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन देखें तो मार्च 2022 में इस कंपनी ने अपने ऑपरेशन से कैश जनरेट करा था 2.4 करोड़ रुपीस का। अगले साल ये 7.6 करोड़ रुपीस को क्रॉस कर गया है। मार्च 2024 में डाउनफॉल देखने को मिला है एंड ये 3.29 करोड़ रुपीस के आसपास आ गया है। एंड जुलाई 2024 तक इस कंपनी ने 1.77 करोड़ रुपीस का कैश जनरेट कर लिया है। एंड ऐसे ही अगर हम मार्जिन देखें तो इस कंपनी के एबिटा मार्जिन है 16.6% के, 10.36% के पैट मार्जिन है, 30.62% की रिटर्न ऑन इक्विटी है एंड 31.77% की इस कंपनी की ये रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। एंड इस ipo के थ्रू जो भी पैसे इस कंपनी के पास आएंगे उन पैसों का ये कंपनी यूज करेगी डेट की रिपेमेंट के लिए। ये बहुत अच्छी बात है। कुछ पैसे ये कंपनी यूज करेगी वर्किंग कैपिटल की मैनेजमेंट के लिए, बिकॉज ऑब्वियसली अगर बिजनेस बढ़ेगा तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट तो आएगी एंड फ्रेश डेट आप नहीं लेना चाहोगे। एक्चुअली इस ipo के थ्रू जो पैसे आएंगे आप कुछ पैसे यूज करो डेट की रिपेमेंट के लिए, तो फिर फ्रेश डेट लेने का तो सवाल ही नहीं बचता। एंड कुछ पैसे यूज होंगे जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए, ipo से रिलेटेड एक्सपेंसेस के लिए। एंड ऐसे ही इस ipo के थ्रू ये कंपनी 30 करोड़ रुपीस रेज करने वाली है। पूरा का पूरा फ्रेश इशू कंपोनेंट है। 56 रुपीज से 59 रुपीज का प्राइस बैंड है, 2000 शेयर्स का लॉट साइज है। इस हिसाब से जो आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी ये होगी 1,18,000 रुपीज की। 22 अक्टूबर को ipo ओपन होगा, 24 अक्टूबर को ipo क्लोज हो जाएगा एंड 29 अक्टूबर को इस कंपनी की लिस्टिंग होगी। एंड अब क्वेश्चन आता है क्या हमको इस कंपनी के ipo को सब्सक्राइब करना चाहिए या नहीं। तो सी काफी छोटी कंपनी है, 30 साल के आसपास ये कंपनी इस बिजनेस में है एंड आज की डेट में इस कंपनी की रेवेन्यू वो 100 करोड़ रुपीस को टच नहीं करी है।
एंड आप मान के चलो अगले दो तीन सालों में भी ये हंड्रेड करोड़ रुपीस को टच करे, इसके चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं हमें आज की डेट में। तो फिर क्या आप एक ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहोगे जिसका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से नेक्स्ट टू जीरो है? आई मीन अगर आप 30 साल से इस बिजनेस में हो तो आपकी बिजनेस का साइज सिग्निफिकेंट होना चाहिए, रेवेन्यू अच्छी खासी होनी चाहिए, प्रॉफिट का क्वांटम अच्छा होना चाहिए। वो चीज यहाँ पर हमें मिसिंग दिख रही है। मैं इस कंपनी के ipo को सब्सक्राइब नहीं करूंगा। आप अपना डिसीजन थोड़ा सा सोच समझ कर लें, इस वीडियो को देखकर अपना डिसीजन इंप्रूव करने की कोशिश करें। सोली इस वीडियो को देखकर डिसीजन बिल्कुल भी मत लें, और भी काफी सारे फैक्टर अपने डिसीजन में इनकॉर्पोरेट करें, तभी आपका डिसीजन एक अच्छा डिसीजन होगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.